आखिर क्यों इस देश में लड़कों की होती है, बहस एक दिन की शादी, फिर क्या होता है दुलहन का? यहां किसी फिल्म की शूटिंग के दौरान नहीं, बलकि रियल लाइफ में एक दिन की शादी होती है. आईए जानते हैं कहां और क्यों होती है ऐसी अनोखी शादी और बाद में उस लड़की का क्या होता है जो एक दिन की दुलहन बनती है भारत ही नहीं पूरी दुनिया में शादी की बहुत एहमियत समझी जाती है तभी तो शादी शुदा लोगों को समाज में ऐसे देखा जाता है मानो शादी होने के बाद ही उनकी जिन्दगी सेटल हुई हो वैसे तो पूरी दुनिया में हर धर्म में शादी ब्याह की अपनी अलग-अलग परंपराएं है कहीं तहीं तो अजीबोगरीब तरह की परंपराएं आज भी निभाई जाती है लेकिन आज हम आपको एक ऐसी शादी के बारे में बताने जा रही है जिसके बारे में शायद ही आपने कभी सुना होगा ये एक ऐसी शादी है जिसमें लड़का और लड़की केवल एक दिन ही के लिए दूलहा दुलहन बनते हैं आईए जानते हैं कहां होती हैं ऐसी शादिया ये अनोखी शादिया हमारे पडोसी देश चीन में होती है कुछ मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक इस समय पूरे चीन में इस तरह की मैरिज हो रही है आपको जानकर हैरानी होगी कि यह चीन की कोई बहुत पुरानी परंपराओं में से एक नहीं है बलकि कुछ समय से इस तरह की शादिया होनी शुरू हुई है ऐसी शादियां हमेशा से चीन में नहीं होती थी इन शादियों में कोई धूमधाम नहीं होता ना ही किसी भोच का आयोजन होता है ये बहुत ही साधारण और गुपचुप तरीके से ये शादिया होती है क्या है एक दिन की शादी के पीछे की वज़र? चीन में बीते कुछ वर्षों में ऐसी शादियों का चलन तेजी से बढ़ रहा है क्योंकि इन दिनों लड़कों की शादी नहीं हो पा रही इसके पीछे वज़ा बताई जाती है कि चीन में शादी के दौरान लड़के के परिवार को बहुत खर्चा करना पड़ता है जिस से ज्यादातर लड़के शादी नहीं कर पा रही है बताया जाता है कि चीन में लड़कों का कुमवारा मरना शुब नहीं माना जाता ऐसे में लड़कों की कुवारा होने की पहचान मिटाने के लिए साधारन तरीके से एक दिन की ही सही लेकिन लेकिन शादी की जा रही है कुछ हिस्सों में किसी कुमवारे लड़के की मौत हो जाती है तो अंतिम बिदाई के दौरान ही उसकी शादी करा दी जाती है अब सवाल यहां उठता है कि कोई लड़की एक दिन की दौरान बनने के लिए क्यों और कैसे तयार हो सकती है और एक दिन की दौरानों का क्या होता है तो बता दे कि इन लड़कियों को इस काम के लिए पैसे दिये जाते है और एक दिन के लिए हायर किया जाता है एक दिन के लिए दुलहन बन कर वो फिर अपने काम पर लौट जाती है जानकारी के मताबिक इस समय चीन में यहां बिजनेस काफी चलन में है वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद नमस्ते